So hello friends, welcome to our channel Pankaj Sharma 2M। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन या कंप्यूटर के द्वारा खुद से कैसे PM Kisan eKyc कर सकते हैं। यानी कि PM Kisan जो योजना है प्रधानमंत्री के द्वारा, जिसमें आपको जो है कि सालाना छः हज़ार रुपये मिलता है, उसमें जो कि आप कैसे आज जो है कि यहाँ पे eKyc जो अभी हो रहा है तो कैसे आपको करना है, ये जानकारी आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप मिलेगा। तो वीडियो को बिना स्किप किए आपको आखिरी तक देखना होगा ताकि आप अच्छे से सीख पाएँ कि आपको PM Kisan में जो eKyc हो रहा है कैसे आप अपने फ़ोन के द्वारा या कंप्यूटर के द्वारा कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आप PM Kisan सम्मान निधि योजना का eKyc कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि यह आप अपने फ़ोन या कंप्यूटर किसी से भी कर सकते हैं। तो सिंपल से क्या कहना है कि आपको अपने फ़ोन में या कंप्यूटर में क्रोम ब्राउज़र को या किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है, उसमें आपको टाइप करना है P M Kisan dot G O V dot in. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह साइट, इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे P M Kisan dot G O V dot in जो कि टाइप करने के बाद आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाते हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे आपको सिंपल से क्या करना है कि थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डेस्कटॉप साइट जो है कि चेक कर लेना है कि है कि नहीं। डेस्कटॉप साइट है तो सही है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है कि PM Kisan सम्मान निधि योजना का eKyc करने के लिए आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे eKyc का जो है कि ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मैं आपको बता दूं कि यह जो है कि प्रोसेस आप कंप्यूटर के द्वारा भी आपको यही देखने को मिलेगा और मोबाइल के द्वारा भी यही देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे eKyc पे क्लिक कर देना है। eKyc पे क्लिक करने के बाद आपके सामने जो कि यहाँ पे पेज ओपन होने लगेगा। यहाँ पे आपको जो है कि कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि PM Kisan सम्मान निधि जो है कि योजना का नाम है, जिसमें आपको जो है कि सालाना छः हज़ार रुपये जो है कि PM Kisan सम्मान निधि योजना के तहत मिलता है। आपको यहाँ पे जो है कि कुछ इस प्रकार से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आधार O T P K Y C। तो यहाँ पे सिंपल से क्या करना है कि आधार नंबर में जो कि आपको अपना आधार नंबर एंटर कर लेना है। तो, तो यहाँ पे हमने आधार नंबर जो है कि लिख लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने ब्लर करके रखा है ताकि जो है कि आधार नंबर लिख ना हो। यहाँ पे आधार नंबर जो कि आपको भी लिख लेना है, यानी कि टाइप कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। सर्च पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे enter Aadhaar registered mobile number आपको डालने को मिल जाता है। यानी कि आपको सिंपल से क्या करना है कि आपके आधार नंबर में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर को आपको यहाँ पे जो कि जो यहाँ पे टाइप कर लेना है।
यानी कि लिख लेना है। लिखने के बाद आपको यहाँ पे गेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक कर देना है। गेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके जो नंबर आधार कार्ड में लिंक है उस नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे जो कि फिलअप करने के लिए यानी कि लिखने के लिए आएगा, आपको उसको भी लिख लेना है यानी कि डाल लेना है। उसके बाद आपको फिर से एक जो है कि ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आधार नंबर में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर जो कि फिर से एक ओटीपी जाएगा, उसको भी आपको डाल करके आपको सबमिट करने का ऑप्शन मिलेगा, आप सबमिट कर सकते हैं। और इस तरह से आपका आधार जो है कि PM Kisan Samman Nidhi योजना में आपका eKyc हो जाएगा, जैसे कि मैंने आपको बताया। यहाँ पे मैं टोटली जो कि आपको प्रोसेस बता सकता था, लेकिन हमारे पास अभी ऐसा कोई डाटा मौजूद नहीं है जिसको जो है कि मैं आपको यहाँ पे eKyc करके बताऊँ। तो जैसे कि मैंने आपको बताया उस तरह से आप करके आसानी से अपने PM Kisan Samman Nidhi योजना में eKyc कर सकते हैं। बस ये एक छोटी सी जानकारी आपके साथ शेयर करना था। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। इंस्टाग्राम और फेसबुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।